हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी के मेरे channel the real study club में। दोस्तों एक न्यू अपडेट है आप सभी के लिए, जो 5th semester के एडमिशन की लास्ट डेट है वो पहले 18 रखी गई थी, आप सभी को मैसेज के द्वारा ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई गई थी। बट दोस्तों अब इसकी लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है। जितने भी 5th semester वाले बच्चे हैं, जो भी आपका कोर्स है BA programme, BCom programme, BCom honours, ठीक है, जो भी आपका कोर्स है उसकी लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है। क्या लास्ट डेट रखी है वो मैं आप सभी को एक बार दिखा देता हूँ। तो हम सीधा एस ओ एल की वेबसाइट पे आ जाते हैं अब। तो यहाँ पे हम एस ओ एल की वेबसाइट पे आ गए हैं और नीचे लिखा हुआ है कंटिन्यू, ठीक है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, लास्ट डेट एक्सटेंड। जो B com honours, B A honours और B A honours political science वाले बच्चे हैं उनकी लास्ट डेट 22 नवंबर रखी गई है, ठीक है। और जो बी ए प्रोग्राम और बी कॉम प्रोग्राम वाले बच्चे हैं उनकी लास्ट डेट 25 कर दी गई है, 25 नवंबर। तो B A honours political science वाले बच्चे हैं उनका अभी एग्जामिनेशन फॉर्म आया नहीं है, बट इन्होंने कैसे लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस वाले बच्चे एक या दो दिन का वेट कर लें और अपना स्टूडेंट डैशबोर्ड चेक करते रहें, ठीक है। तो अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड पे चेक करते रहना। यहाँ पे ये आपका स्टूडेंट डैशबोर्ड है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग अपना एस ओ रोल नंबर और बार कोड नंबर डाल के देख लेना कि जो एग्जामिनेशन फॉर्म का लिंक है आया है कि नहीं है, जो बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस वाले बच्चे हैं, ठीक है। और जो दोस्तों बीए प्रोग्राम और बीकॉम प्रोग्राम वाले बच्चे हैं उनकी लास्ट डेट 25 नवंबर कर दी गई है। तो आप लोग 25 नवंबर तक फॉर्म फिल कर सकते हो। तो जितने भी 5th semester वाले बच्चे हैं 25 नवंबर तक बीए प्रोग्राम और बीकॉम प्रोग्राम वाले कर सकते हैं, और जो ऑनर्स वाले बच्चे हैं वो 22 नवंबर तक कर सकते हैं, ठीक है। और किसी बच्चे की सिक्स्थ सेमेस्टर में बैक या ई आर थी वो भी दोस्तों इसी डेट को फॉलो करेगा, जो है एग्ज़ाम क्लियर कर चुका है सिक्स्थ सेमेस्टर वाला। अगर आपकी किसी सब्जेक्ट में बैक या ई आर है तो वो बच्चे भी लास्ट डेट यही देख के अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। उनको भी यही लास्ट डेट फॉलो करनी होगी। और जो दोस्तों 5th semester वाले बच्चे हैं, अगर किसी की 5th semester में बैक ई आर है उनको भी यही लास्ट डेट फॉलो करनी होगी। तो ये लास्ट डेट की बात हो गई है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो सेकंड फेज़ का रिजल्ट है। सेकंड फेज़ का रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर हुआ नहीं है। जितने भी फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स्थ सेमेस्टर वाले बच्चे हैं जिन्होंने सेकंड फेज़ में एग्ज़ाम दिए थे उनका रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है। तो जितने भी बच्चे हैं सेकेंड फेज़ वाले वो अभी वेट कर लें। 15 तारीख आपको बताई गई थी कि 15 तारीख तक आप सभी का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा, बट आज 15 तारीख है और आप सबका अभी रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है। तो एक दो दिन का और वेट कर लो। एस ओ एल की तरफ से यही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई गई है कि एक दो दिन का और वेट कर लो, ठीक है। तो जैसे रिजल्ट डिक्लेयर होगा आप लोगों को वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा, तो एक दो दिन का बस वेट कर लो, ठीक है।
और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के बच्चे हैं, अभी इस टाइम फिफ्थ सेमेस्टर में है, बट उनका थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट शो नहीं हो रहा है। एस ओ एल काफ़ी सारे बच्चे गए थे, उनको भी पंद्रह तारीख बताई गई थी कि पंद्रह तारीख तक आप सभी का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो पंद्रह तारीख बताई गई थी, बट अभी तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है। जिनका भी रिजल्ट नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है, तो वो भी बच्चे वेट कर लें एक दो दिन का, और आपका जो एडमिशन है फिफ्थ सेमेस्टर में वो कंफर्म है, वो करवाया जाएगा, ठीक है। और आपके जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर में ही होंगे, बट इसको लेके दोस्तों थोड़ा टाइम बढ़ाया गया है, जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड कर दी गई है। अब दोस्तों रिजल्ट भी मेरे ख्याल से जल्दी डिक्लेयर कर देंगे एक दो दिन में, ठीक है। और जो लास्ट डेट है वो पच्चीस नवंबर कर दी गई है बीए प्रोग्राम और बीकॉम प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए। तो लास्ट डेट इसलिए इन्होंने बढ़ा दी है क्योंकि अभी रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है। तो एक दो दिन का वेट कर लो, जैसे रिजल्ट डिक्लेयर होता है मैं आपको वीडियो के द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। अगर कोई दिक्कत या डाउट है अभी भी आप लोग मेरे को Instagram पे मैसेज कर देना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। और चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लेना, दिसंबर में एग्ज़ाम है, सारी हेल्प आप सबकी की जाएगी। कल से मैंने सॉरी आज से मैंने वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर। तो पहली वीडियो मैंने एजुकेशन की बना दी है, तो जो भी बच्चे हैं, ठीक है, जिनके पास भी एजुकेशन का सब्जेक्ट है तो वीडियो देख लेना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। पूरी हेल्प एग्जाम में आप सबकी की जाएगी। अगर कोई अभी भी दिक्कत या डाउट है आप लोग मेरे को Instagram पर मैसेज कर देना, ठीक है। तो सेकंड फेज़ का रिजल्ट और नो रिकॉर्ड फाउंड, ये बच्चे वेट कर लें एक दो दिन का, ठीक है। जैसे ही रिजल्ट अपडेट होता है मैं वीडियो द्वारा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड।